Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की वीडियो का टॉपिक है January के टॉप मोस्ट 70 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का। सो ये वीडियो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। तो फ्रेंड्स चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, who has become the new president of Nicaragua. तो निकारगुआ के जो अभी नए राष्ट्रपति बने हैं उनका नाम है जोश डैनियल ओर्टेगा। सो ध्यान रखेंगे। अब फ्रेंड्स बात आती है यहाँ पे निकारगुआ की। निकारगुआ जो कि लोकेटेड है नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में, इसकी कैपिटल है मानागुआ और इसकी जो करेंसी है वो है निकारगुअन कोर्डोबा। तो ध्यान रखेंगे कि कौन राष्ट्रपति बने हैं आपका Jose Daniel Ortega. Second question है देखिए, मुंबई के नौसेना डॉकयार्ड के अभी एडमिरल सुपरिंटेंडेंट पद के लिए किसे अपॉइंट किया गया है? आंसर is के पी अरविंदन को अपॉइंट किया गया है। Next is Indian Railway has change the name of train guard to what. भारतीय रेलवे ने देखिए अभी ट्रेन गार्ड का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो correct answer is train manager is the right. तो ट्रेन मैनेजर कर दिया है। अब इंडियन रेलवे की बात आती है फ्रेंड्स, तो इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई देखिए 16 अप्रैल 1853। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। रेलवे मिनिस्टर कौन है इस टाइम पे? अश्विनी वैष्णव। और चेयरमैन कौन है रेलवे बोर्ड के? वी के त्रिपाठी। तो ये आपको बहुत कॉमन सी बेसिक बातें हैं जो कि पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है देखिए, road transport minister Nitin Gadkari has made at least how many airbags mandatory for an 8 seater vehicle. तो जो 8 सीटर वाहन होते हैं ना, उसके लिए कम से कम कितने एयरबैग्स को अनिवार्य किया है? The right answer is 6। और इसकी जो अनाउंसमेंट करी गई वो नितिन गडकरी जी के द्वारा की गई है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद बात आती है नेक्स्ट क्वेश्चन की, when is Indian army day celebrated. जो भारतीय सेना दिवस है ये मनाया जाता है 15 January को। सो 15 January को ही क्यों मनाया जाता है तो इसके बारे में देख लेते हैं। इंडियन आर्मी सेलिब्रेट किया जाता है in the honour of field marshal K M Cariappa. तो इनके सम्मान में ये दिन मनाया जाता है और वे आज़ाद भारत के पहले इंडियन मिलिट्री ऑफिसर रहे, ये भी आपको ध्यान रखना है। और, अ, he was the one who led the Indian army in the war, जो कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो युद्ध हुआ था, जो वॉर चल रही थी, उसका नेतृत्व भी इनके द्वारा किया गया था। तो इन्हीं के सम्मान में इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला है देखिए, who has become the first Indian female badminton player to become junior number 1। तो पहले नंबर पर कौन आ गई हैं, कौन सी खिलाड़ी? तो इनका नाम है Tasnim Mir is the right answer.
इसके बाद है who will become India's first sanitary napkin free village. The right answer is Kerala का कुमलंगी विलेज, जो कि पहला ऐसा विलेज बन गया है जो कि पूरी तरीके से, अ, सैनिटरी नैपकिन फ्री विलेज हो गया है। अब इस गांव में देखो जो 18 प्लस की उम्र की महिलाएं हैं ना, उनको लगभग 5000 यहाँ पर मेंस्ट्रुअल कप डिस्ट्रीब्यूट करे हैं और इनकी एक पहल है और ये एक फ्री, अ, जो है वो सैनिटरी नैपकिन फ्री विलेज बन गया। इसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है which Indian bank has been named as the best private bank in the global private banking awards. तो बेस्ट प्राइवेट बैंक का जो अवार्ड है वो किसे दिया गया है? Right answer is H D F C bank को दिया गया है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि सिंपल कौन सा बैंक को ये टाइटल मिला। इसके बाद है कौन सा इंडियन एयरपोर्ट है जो कि आठवीं नंबर पर है in the global list for on time performance. तो समय पर प्रदर्शन की जो ये पूरी लिस्ट आई है उसमें जो आठवीं नंबर पर जो, अ, जो आपके लिए जो एयरपोर्ट है ना वो है फ्रेंड्स चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट। बात करनी है टॉप थ्री एयरपोर्ट की, तो फर्स्ट पे है यूएसए का मियामी, सेकंड और थर्ड पे है जापान का फुकुओका और हानेदा एयरपोर्ट। ठीक है, तो पहली रैंकिंग ध्यान रखो आप लोग और इंडिया की याद रख लो। क्वेश्चन उलट के भी बन सकता है कि चेन्नई इंटरनेशनल जो एयरपोर्ट है उसकी रैंकिंग या वो कौन से नंबर पे है, तो वो एट्थ नंबर पे है। इसके बाद है which state जो कि होस्ट करेगा world deaf T twenty cricket championship 2023। तो पहली बार कौन सा जो राज्य है वो होस्ट करेगा? Answer is Kerala is the right answer. Okay friends, अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन है अगला, who has released the global economic prospect report 2022। तो इसे रिलीज किसने किया है? तो इस रिपोर्ट को ना वर्ल्ड बैंक ने रिलीज किया है, याद हो जाएगा वर्ल्ड बैंक। और अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट जो ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ है ना वो घटी है, वो तेज़ी से घटी है 4.1% इन 2022 और ऐसा कहा गया इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कि 3.2% होगी 2023 में, वहीं ये 5.5% थी 2021 में। तो एकदम सही है ना, 2021 से घट गई और 2022 के बाद 2023 में और घटेगी, तो ये बोला गया इस रिपोर्ट के अनुसार। इसके बाद अकॉर्डिंग टू द लिस्ट जो कि अभी हाल ही में फोर्ब्स ने रिलीज़ करी, उनके according who has become the highest paid female player in 2021। Answer हो जाएगा फ्रेंड यहाँ पे Naomi Osaka is the right answer. ठीक है, तो ये कौन सी कंट्री से ये भी आपको ध्यान रखना है, ये है जापान की। इसमें देखो टॉप थ्री में है नाओमी ओसाका, सेकंड पे सेरेना विलियम्स और तीसरे पे है Venus Williams is the right answer. इसके बाद है Adani group has tied up with which country largest steel company POSCO to enter the steel business. तो स्टील के व्यवसाय में एंटर करने के लिए अडानी ग्रुप ने कौन से देश की इस कंपनी के साथ टाई अप किया है? तो ये कंपनी जो है वो है साउथ कोरिया की। ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे साउथ कोरिया। अच्छा, साउथ कोरिया कौन से कॉन्टिनेंट में है? तो ये हमें पता होना चाहिए कि ये एशिया कॉन्टिनेंट में है। इसके बाद है prime minister Narendra Modi ji has announce to celebrate which day as national startup day. Right answer is 16 January. तो फ्रेंड्स 16 January को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा करी कि इस दिन मनाया जाएगा राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस। इसके बाद है which has become the first bank in the country जिसने एक माइलस्टोन अचीव किया है टू, uh, किस चीज़ में 926 crore UPI transaction in a month, एक ही महीने में इतना ट्रांजैक्शन को कंप्लीट किया। और ये किसने कंप्लीट किया है? पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड ने। तो इसके साथ उन्होंने एक माइलस्टोन जो है वो अचीव कर लिया, एक तरीके से रिकॉर्ड बना दिया है पेटीएम पेमेंट बैंक ने। इसकी स्टेबलाइजमेंट हुई 2015 में। इसके जो फाउंडर हैं वो हैं विजय शेखर शर्मा। प्रेजेंट टाइम में इसके सीईओ हैं सतीश कुमार गुप्ता और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नोएडा में। अगला है देखिए लोसांग, जिसे नामसुंग के नाम से भी जानते हैं, ये महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? राइट आंसर is Sikkim. तो सिक्किम में ये जो फेस्टिवल है वो मनाया जाता है। इसके बाद है who has launched the North East on wheel mission. तो नई दिल्ली में इस मिशन को किसने लॉन्च किया है? Answer is Meenakshi Lekhi. इसका उद्देश्य यह देखिए कि जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हैं, जो पूर्वोत्तर राज्य हैं, उनके कल्चर को बढ़ावा देना इसका मेन उद्देश्य था। अगला क्वेश्चन, कौन सी कंट्री में दुनिया का पहला एक होटल से जो कि कैमल्स के लिए है उसको बिल्टअप किया गया है? तो ये देश कौन सा है? आंसर हो जाएगा Saudi Arab is the right answer. तो इस होटल्स में जो है वो 120 रूम्स होंगे और जो स्पेशली कैमल्स के लिए है तो कैमल्स की देखभाल करने के उद्देश्य से इसको बनाया गया है सऊदी अरेबिया में। अगला क्वेश्चन है कमल खान, इनका भी हाल ही में 14 January को निधन हुआ है, ये कौन से फील्ड से संबंधित है? तो ये फेमस जर्नलिस्ट रहे और इनका जो निधन हुआ है हार्ट अटैक के कारण इनका निधन हुआ 14 January को। अगला क्वेश्चन है किसने ऑर्गेनाइज किया है twentieth Dhaka international film festival? तो इसका आयोजन कौन सा संगठन कर रहा है? Answer is rainbow film society इसका आयोजन कर रहा है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि ये कौन सा एडिशन है, तो फ्रेंड ध्यान रखेंगे ये ट्वेंटीथ एडिशन है। इस तरीके से क्वेश्चन भी पूछ सकती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन में पूछा है who has won the title of Mrs World 2022। जो टाइट ये जो टाइटल है मिसेस वर्ल्ड 2022 का ये किसने जीता है? शाइलिन फोर्ड ने ये टाइटल जीता है। इसकी स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक है, इसकी जो करेक्ट स्पेलिंग है वो है S H A Y L Y N, इस तरीके से इसकी स्पेलिंग है। और ये कौन से देश से हैं तो ये ध्यान रखिएगा ये है अमेरिका से। ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और इसमें देखो नवदीप कौर का नाम आपको इसलिए ध्यान रखना है क्योंकि इनको बेस्ट नेशनल ड्रेस का टाइटल दिया गया है इसी जो है वो इसमें पूरी जो ये फंक्शन हुआ है इसमें।
अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सी मिनिस्ट्री है जिसने सेटअप किया है online defence pension grievance redressal portal को? तो ये जो पोर्टल है, इस पोर्टल की स्थापना करी है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। अच्छा, किसके पास है डिफेंस मिनिस्ट्री? तो राजनाथ सिंह जी के पास है डिफेंस मिनिस्ट्री। इसका मेन पर्पस ये है देखो कि जो एक्स सर्विस मैन है, जो भूतपूर्व सैनिक हो गए, उनकी जो भी पेंशन से संबंधित शिकायतें होती हैं उनका समाधान करना, उनका सोल्यूशन करना, तो उसके लिए पोर्टल बनाया गया। अगला question, who address the sixteenth India digital summit 2022? तो किसने एड्रेस किया है? आंसर हो जाएगा पीयूष गोयल जी ने इसको संबोधित किया है। और इसका देखो यहाँ पे विषय भी ध्यान रखिएगा, विषय का मतलब जो इसकी थीम है वो है सुपर चार्जिंग स्टार्टअप्स, और इसका जो एडिशन है वो है सिक्सटीन्थ नंबर का। इसके बाद है अकॉर्डिंग टू द लिस्ट जो कि फोर्ब्स के द्वारा रिलीज़ करी गई, उसमें बताना है what is the position of Indian shuttler PV Sindhu in the list of highest paid female player. तो इसमें पीवी सिंधु कौन से नंबर पर हैं? तो आंसर हो जाएगा सेवेंथ नंबर पे है इसमें पीवी सिंधु। ठीक है, तो इनका बस आपको ध्यान रखना है। पहले नंबर पे हमने अभी कुछ टाइम पहले डिस्कस किया था अभी, अ, क्वेश्चन में कि नाओमी ओसाका जापान से जो थी वो थी पहले नंबर पे। अगला क्वेश्चन है द पैसिक्स जो एक्सरसाइज है वो बिटवीन इंडियन नेवी और कौन से नेवी के बीच में हुई है और इसको अरेबियन सी में ऑर्गेनाइज किया गया। ये जो अभ्यास है ये भारत और रशिया के बीच में हुआ है। ओके, अब क्वेश्चन में ही देखो बन गया कि इसका आयोजन कहाँ हुआ है, अरेबियन सी में हुआ है, ये आपको याद रखना है। अगला है what has been renamed as Yes mutual fund. तो यस म्यूचुअल फंड, अ, जो है नया नाम हुआ है किसका? तो White Oak Capital mutual fund का नाम बदलकर अब क्या किया है, यस म्यूचुअल फंड जो है वो इसका नाम किया गया है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, Who has won the men's single title in the badminton tournament India Open 2022? इसमें पूछा है कि पुरुष एकल का जो खिताब है वो किसने जीता है? Answer is Lakshya Sen is the right answer. ठीक है, अब ये टूर्नामेंट कहाँ हुआ था अगर ये आप लोगों से एग्जाम में पूछ लें तो फ्रेंड्स ये जो टूर्नामेंट हुआ था वो न्यू दिल्ली में हुआ था। और यहाँ पे बाकी भी आप देख सकते हैं, वुमेन सिंगल का टाइटल जीता है बुसानन जो कि थाईलैंड से हैं। मेंस डबल का टाइटल है इंडिया के चिराग शेट्टी और सत्विक सिराज रैनकिरेड्डी ने जीता है। वहीं वुमेन्स डबल का टाइटल जीता है थाईलैंड के बिनियप्पा एंड नंद ताकराना ने। तो ये कुछ अदर आपको ध्यान रखनी है कैटेगरी में। इसके बाद पूछा गया है देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पंडित बिरजू महाराज जी का भी हाल ही में 83 ईयर की एज में निधन हुआ है, इनका संबंध कौन से फील्ड से है? तो आप इनके बारे में तो ज़रूर जानते होंगे, ये ग्रेट कथक डांसर थे और इनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस देश ने पहली बार नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को शुरू किया? तो पाकिस्तान ने पहली बार जो है वो इस पॉलिसी को शुरू किया है और इस पॉलिसी से देखो, इस नीति से जो पॉलिसी होगी ना, इसका मेन पर्पस ये है, उनका मतलब ये ऐसा कहना है कि भारत के साथ अच्छे रिलेशंस की ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि इस पॉलिसी से रिलेशन अच्छे हो जाएंगे। इसके बाद है पुलिस ऑफ विच स्टेट और यूटी जिसने इंडिया का इंडिया का नहीं सॉरी उन्होंने अपना पहला पॉडकास्ट किस्सा खाकी का लॉन्च किया। तो ये दिल्ली की जो पुलिस है ना, उन्होंने इसे लॉन्च किया है। और इस पॉडकास्ट में देखो जो अपराध हैं, तहकीकात हो गई, ऐसी जो कहानियाँ होती हैं ना, अनसुनी कहानियाँ, उनको पॉडकास्ट किया जाएगा ताकि हर कोई इसे सुन सकेगा। ठीक है, तो ये दिल्ली की पुलिस ने इसको लॉन्च किया। इसके बाद में where is the ninth women's national ice hockey championship. तो फ्रेंड्स ये बताना है कि जो चैम्पियनशिप है इसका आयोजन कहाँ पे किया गया है। Right answer is Himachal Pradesh is the right answer. और ये भी ध्यान रखेंगे कि एडिशन कौन सा है, नाइन्थ। अगला है हु हैज़ चेयर्ड, यानी किसने अध्यक्षता करी है देवोस एजेंडा समिट 2022 की, तो इसकी अध्यक्षता करी है नरेंद्र मोदी जी ने। Next is from which day the central government ने फैसला किया है कि जो रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन है अब 24 जनवरी की बजाय कौन से तारीख को शुरू हो जाएगा। राइट आंसर इज तेईस जनवरी। तेईस जनवरी को जो है फैसला लिया गया है ना, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की बर्थ एनिवर्सरी को ध्यान में रखते हुए लिया है, क्योंकि इनकी बर्थ बर्थ जो हुआ था वो हुआ था तेईस जनवरी 1897 को। तो इन्हीं के जन्मदिवस को भी इसमें शामिल करने के उद्देश्य से अब जो सेलिब्रेशन है वो तेईस जनवरी से शुरू हो जाएगा। इसके बाद है who has released inequality kills report 2022। ये रिपोर्ट रिलीज़ करी है ऑक्सफैम इंडिया ने। ठीक है, तो ये किसने रिलीज़ करी है ध्यान रखेंगे, ऑक्सफैम इंडिया ने। अगला है किसे न्यू चेयरमैन अपॉइंट किया गया है अप्रैल एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल का। आंसर इज नरेंद्र कुमार गोयंका, तो इन्हें अपॉइंट किया गया। अगला क्वेश्चन है देखिए, in which ocean a large volcanic eruption has occurred near the island of Tonga. तो तोंगा द्वीप के पास किस महासागर में एक बहुत बड़ा ज्वालामुखी विस्फोट हुआ है और कौन सा महासागर है? पैसिफिक ओशियन है। तो पैसिफिक ओशियन के पास ही ये जो ज्वालामुखी है ना, ये अभी हाल ही में इसमें इरप्ट इरप्शन हुआ है। इसके बाद है who has won the men single title in Sydney tennis classic tournament. तो मेन सिंगल का जो टाइटल जीता है वो एस्लेन करास्तेव ने जीता है। ये आपको याद रखना है कि किसने जीता है, सिंपली बस ये पूछेंगे। और ये भी पूछ सकते हैं फ्रेंड्स कि ये कौन से देश से हैं, तो ये है रशिया से। ठीक है, इसके बाद है भारतीय महिला हॉकी टीम की जो नई कप्तान बनी है उनका नाम क्या है? Answer is Savita Punia. तो फ्रेंड्स सविता पूनिया बनी है भारतीय महिला हॉकी टीम की नई कैप्टन। इसके बाद है तोशिकी काइफू।
इनका भी हाल ही में निधन हुआ। ये कौन से देश के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे? Answer is Japan. तो जापान देश के ये प्रधानमंत्री रहे। उन्होंने 1989 से लेके 1991 तक पीएम के रूप में काम किया है जापान कंट्री में। इसके बाद है कौन सी विच बर्थ एनिवर्सरी अभी हाल ही में आप कह लो मनाई गई है 18 january को, किसकी? महादेव गोविंद रानाडे की। तो फ्रेंड्स यहाँ हमें बताना है कि कौन सी बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई है, तो आपका आंसर हो जाएगा वन एटीथ नंबर की। इनका जो जन्म हुआ था ना वो हुआ था 18 january एटी, 1842 को इनका जन्म हुआ था। और ये एक प्रसिद्ध लेखक, समाज सुधारक, भारतीय शिक्षाविद, अर्थशास्त्री और इतिहासकार थे। तो 18 january को होती है इनकी बर्थ एनिवर्सरी और इस बार इनकी कौन से नंबर की थी? वन एटीथ नंबर की थी। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो अगले क्वेश्चन में देखो पूछा गया है friends, what has become the new capital of Indonesia. तो फ्रेंड्स यहाँ हमें बताना है कि इंडोनेशिया की जो नई राजधानी है ना, वो हमें बताना है कि क्या बन गई है। तो आपका आंसर हो जाएगा नुस्तान, नुसंतारा। ठीक है, नुसंतारा अब ये नई कैपिटल है इंडोनेशिया की। तो देखो थोड़ा सा मैं आपको बताती हूँ इसका रीज़न क्या है। देखो पहले यहाँ की कैपिटल आपको पता है जकार्ता कैपिटल, तो जकार्ता बहुत ही ज़्यादा घनी आबादी वाला शहर है। तो वहाँ पे जो सुविधाएं, जो मूलभूत सुविधाएं होती थी ना, बहुत ज़्यादा लोड पड़ रहा था उस सिटी पे। तो इसलिए वहाँ के गवर्नमेंट ने देश की राजधानी को यहाँ से हटाकर नुसंतारा ले जाने का फैसला किया है। ठीक है, तो ये पूरी की स्टोरी है। अगला क्वेश्चन है देखिए, who has become the new deputy chief of Indian army. तो इंडियन आर्मी के अभी जो नए उप प्रमुख बने हैं उनका नाम है मनोज पांडे। इसके बाद है विच स्पेस एजेंसी जिसने लॉन्च किया है 49 स्टारलिंक सैटेलाइट को। तो आपका आंसर हो जाएगा SpaceX is the right answer. अच्छा, स्पेस एक्स की शुरुआत जो हुई थी 2002 में हुई। इसका जो हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा? कैलिफोर्निया में मिलेगा। और एलन मस्क जो है वो इसके फाउंडर भी हैं और सीईओ भी हैं। अगला क्वेश्चन है which country scientist have created an artificial moon on earth. Right answer is China. तो चाइना देश ने के जो साइंटिस्ट हैं ना उन्होंने कृत्रिम चंद्रमा का निर्माण किया है, जो कि जिसमें पावरफुल मैग्नेट्स का यूज़ किया जाएगा और जो ग्रेविटी है ना उसको कम किया जाएगा, जितना चांद पर होती है ना उस, उस लेवल तक ग्रेविटी को लेके आया जाएगा। इसके बाद है 19 january 2022 को एनडीआरएफ के द्वारा कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? राइट आंसर is seventeenth स्थापना दिवस इन्होंने मनाया। अगला क्वेश्चन है देखिए, who has won the best FIFA men's player award. तो ये अवार्ड किसे मिला है? Right answer is Robert Lewandowski. तो लगातार दूसरे वर्ष इन्होंने फीफा का बेस्ट फीफा मेंस प्लेयर का ये जो अवार्ड है वो जीता है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी कंट्री ने अभी अभी इन्फिनाइट अपनी इन्फिनिटी ब्रिज को ओपन किया है फॉर ट्रैफिक पहली बार? तो ये जो इन्फिनिटी ब्रिज है ना, ये मैथ्स का एक सिंबल होता है इन्फिनिटी, तो इसका जो आर्क है ना वो इसी सिंबल की तरह है, तो इसलिए इसका नाम इन्फिनिटी ब्रिज किया है और इसे दुबई यूएई में खोला गया। इसके बाद है किस देश ने अपना पहला समुद्री डोमेन जागरूकता उपग्रह तारामंडल लॉन्च किया है? Right answer is South Africa ने जो है वो तारामंडल लॉन्च किया है। छोटे उपग्रह विकास में एक अफ्रीकी नेता के रूप में दक्षिण अफ्रीका की स्थिति को ये और भी ज़्यादा मजबूत करेगा। अगला क्वेश्चन, कौन सी किस टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म ने अवेयर वोटर कैंपेन को शुरू किया? तो ये जो कैंपेन है इसे ट्विटर ने शुरू किया है। तो देखो इसका मेन पर्पस ये है कि जो सिटीजन्स है ना, वोट देने से पहले सही ज्ञान के साथ, मतलब कि किसको वो वोट देना चाहते हैं, उनको भी एक जागरूकता उनके अंदर होनी चाहिए। तो ट्विटर प्लेटफॉर्म ने इसको, इस कैंपेन को शुरू किया है। इसके बाद है who has become the new chairman and managing director of Air India Limited? Answer is Vikram Dev Dutt जो हैं ये अपॉइंट किए गए हैं इसके मैनेजिंग डायरेक्टर और सीएमडी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, तो अगला क्वेश्चन देख लीजिए। Which country is hosting the A F C women's Asian cup 2022? तो इसे जो होस्ट करेगा वो कौन सा देश करेगा? भारत इसे होस्ट करेगा। और इसका जो वेन्यू रहेगा, एक तो रहेगा नवी मुंबई और सेकंड जो है वो है पुणे। और कौन सा एडिशन ये रहेगा इस बार? इसका ट्वेंटीथ एडिशन रहेगा। इसके बाद है कौन सी डेथ एनिवर्सरी जो है वो राजपूत किंग महाराणा प्रताप जी की ऑब्जर्व करी गई है, पुण्यतिथि मनाई गई है। तो इस बार थ्री फोर थ्री इनकी जो है ये पुण्यतिथि रही है। 19 जनवरी 2022 को ध्यान रखेंगे। उनका जन्म जो हुआ था वो हुआ था 19 जनवरी 1540 में राजस्थान के मेवाड़ में उनका जन्म हुआ था। इसके बाद है who has released the global investment trend monitor report. इस रिपोर्ट को किसने जारी किया है? The right answer is United Nations Conference on Trade and Development. तो इनके द्वारा रिपोर्ट जारी करी गई है। अच्छा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है ये पूछ लें तो इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा में, जो कि स्विट्ज़रलैंड में है। अगला क्वेश्चन है यूरोपियन यूनियन की पार्लियामेंट की जो नई प्रेसिडेंट बनी है उनका नाम बताइए। Right answer is Roberta Metsola. तो देखिए रोबर्टा मेट्सोला को फ्रेंड याद रखेंगे यूरोपियन यूनियन पार्लियामेंट की नई प्रेसिडेंट बनाया गया। इसके बाद है who has become the new coach of Indian Premier League team Kolkata Knight Riders. तो इनके जो नए कैप्टन बने हैं, सॉरी कोच बने हैं, उनका नाम क्या है? Bharat Arun is the right answer.
इसके बाद है 2022 में ब्रिक्स शेरपाओं की जो पहली मीटिंग होगी इसकी अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो फ्रेंड्स इसकी जो अध्यक्षता करेगा वो चाइना करेगा। ठीक है, तो ये ब्रिक्स शेरपास की पहली बैठक रहेगी, तो इम्पॉर्टेंट है आपके एग्जाम में। ब्रिक्स देखिए पांच कंट्री का ग्रुप है, जब जिसमें साउथ अफ्रीका नहीं जुड़ा था तो इसका नाम ब्रिक था। 2010 में इसमें साउथ अफ्रीका ऐड हो गया तो इसका नाम ब्रिक्स हो गया। पहली बार इसकी जो मीटिंग थी वो 2009 में हुई थी, इसकी एस्टेब्लिशमेंट 2006 में है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है शंघाई चाइना में। अगला क्वेश्चन है who has won the gold medal in the international folk art festival? Sumit Bhale is the right answer. Next is विदेशी टीमों के घर में एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय में सबसे अधिक रन बनाने वाले जो खिलाड़ी कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा विराट कोहली बन गए हैं सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी। अगला है Boss the untold story of an inconvenient nationalist, ये जो बुक है किसने लिखी है? तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स चंद्रचूर घोष के द्वारा ये जो बुक है वो लिखी गई। इसके बाद है क्वेश्चन, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति हैं? नाम क्या है इनका? बाउकर कीता। इनका अभी हाल ही में निधन हुआ था। तो कौन से देश के राष्ट्रपति थे? ये थे माली के। तो 2013 से लेके 2020 तक ये माली के राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने कार्य किया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन is, Bharat की पहली डिजिटल न्याय घड़ी, डिजिटल जस्टिस क्लॉक, इसे किस उच्च न्यायालय में स्थापित किया गया है? The right answer is Gujarat is the right answer. Next question is who has become the new chairman of IFFCO? तो इफ्को के अभी नए चेयरमैन कौन बने? Right answer is Dilip Sanghani. तो दिलीप संघानी को अपॉइंट किया गया। अगला है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने साइन किया है एक एग्रीमेंट किस देश के साथ for the export of advanced light helicopters. तो इसके लिए जो एग्रीमेंट है ना वो मॉरिशस के साथ में साइन किया गया। Next question is who has been appointed by the RBI of India as the chairman of Unity Small Finance Bank? तो इस बैंक का जो अध्यक्ष है वो अपॉइंट किया है विनोद राय को और आरबीआई के द्वारा जो है वो इन्हें अपॉइंट किया है। अच्छा, आरबीआई क्या करता है, ये जितने भी भारत में बैंक है ना उन्हें रेगुलेट करता है। इसकी जो स्थापना थी आरबीआई की वो हुई थी फर्स्ट अप्रैल 1935 को और इसका जो हेडक्वार्टर है आरबीआई का वो कहाँ पे है? Mumbai is the right answer. ठीक है, तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पता होगी। अगला क्वेश्चन है which word जिसको चूज़ किया है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने children's word of the year for the year 2021। तो कौन से शब्द को चुना है? एंजाइटी को चुना है। अगला क्वेश्चन है किस भारतीय डिफेंस फोर्स ने ऑपरेशन सर्द हवा शुरू किया? तो ये जो सर्द हवा है इसे बीएसएफ ने शुरू किया है और इस ऑपरेशन के तहत भारत ने जो पाकिस्तान का जो बॉर्डर है ना उस पर चौकसी यानी उस पर जो सेना है उसको और बढ़ा दिया है। ओके, तो ये ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट है देखिए जेनेसिस प्राइज़ 2022, तो इस प्राइज़ से किसे सम्मानित किया गया है? तो फाइज़र जो कंपनी है उसके अध्यक्ष हैं ये अल्बर्ट बोलरा, तो अल्बर्ट बोलरा को ये अवार्ड दिया गया। अगला है कौन से देश ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है एरो थ्री मिसाइल? तो एरो थ्री मिसाइल का जो परीक्षण किया है वो भी हाल ही में इसराइल ने किया। ठीक है, तो Israel is the right answer. इसके बाद है सेंटिनो डे ला फुएंटो गार्सिया, <laughs> थोड़ा सा अजीब नाम लगेगा, तो इनका अभी 113 साल की एज में निधन हुआ है। और ये वह कौन थे? तो ये दुनिया के सबसे ओल्डेस्ट पर्सन थे और इनका जो है वो भी हाल ही में निधन हुआ। इनका गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है। ओके, तो इनका नाम याद रखिएगा। इसके बाद है लास्ट क्वेश्चन है, where has the statue of Kargil war hero captain Vikram Batra, जिसको अनवील किया है इंडियन आर्मी ने, कहाँ पर किया गया है? पालमपुर हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, तो किसका किया है इसे भी पूछ लें तो कैप्टन विक्रम बत्रा जी का जो प्रतिमा है इसका अनावरण किया गया। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे top seventy important questions. I hope so इस वीडियो से आपको काफ़ी मदद मिलेगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.